Hi guys, so इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे डील इन और डील विद की। अब जो मेरा पहला अगेन वर्ड है डील, डील के साथ दो prepositions आते हैं, इन और विद। अब डील इन एक ऐसा वर्ड है, अगर आप थोड़ा सा भी अपने आसपास देखेंगे, जैसे ही आप बाज़ार में जाते हैं, ऑब्वियसली कोरोना चल रहा है, मास्क पहन के जाना, बट आपको बोर्ड्स पे बहुत दिखेगा, राइट। सो बहुत सारी दुकानों पे डील इन या डील्स इन लिखा होता है। सो डील इन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बिजनेस करना। तो मैं कपड़े का व्यापार करता हूँ तो आई डील इन क्लोथ्स, ठीक है। मैं से कोल्ड ड्रिंक्स का व्यापार करता हूँ तो I deal in cold drinks. So deal in मतलब किसी पर्टिकुलर चीज़ का व्यापार करना। सो डील इन का मतलब हो गया बिजनेस करना, व्यापार करना किसी चीज़ के साथ। तो अगेन ये बहुत कॉमन है, एटलीस्ट इंडिया में बहुत कॉमन है। आप बोर्ड्स पे देखेंगे, जहाँ भी इंग्लिश का बोर्ड लगा होगा तो we deal in clothes, we deal in carpets, we deal in this, deal in this. So deal in means business करना, एंड डील विथ का मतलब होता है किसी चीज़ को मैनेज करना, ठीक है। आपका दिल टूट गया तो you have to deal with your heart break. आप एग्ज़ाम देने का एग्ज़ाम ऐसा है कि आपको एक भी क्वेश्चन नहीं आता, so you will have to deal with it. अब आप दोस्त से पूछो, चीटिंग करो, छोड़ के आ जाओ, फेल हो जाओ, बट उस सिचुएशन को आपको मैनेज करना पड़ेगा, उस सिचुएशन को आपको हैंडल करना पड़ेगा। आपकी आपके दोस्त से लड़ाई हो गई तो आपको उस सिचुएशन को डील करना पड़ेगा। आप किसी को समझा रहे हो तो आप लोगों को डील करोगे। तो उन सब चीज़ों के साथ जब इन चीज़ों से आप डील करोगे तो आंसर में क्या आएगा, deal with. So deal with somebody means to handle something. So deal in कुछ व्यापार करना, and deal with to handle something, to handle something. So again I deal in clothes and I have to deal with my brother. शाम को पिक्चर देखने जाना है, पापा का सेटिंग करना पड़ेगा, पापा को समझाना पड़ेगा पहले। So I have to deal with my father. I hope clear हो गया होगा। अगेन हमारे सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है, so if you want to go और वर्क on topics separately, so आप प्लेलिस्ट को चेक करिएगा हम लोगों की, आपको prepositions, आर्टिकल्स, टेंसेस सबकी, uh, सबकी प्लेलिस्ट अलग-अलग मिल जाएंगी। बाकी कुछ भी और कन्फ्यूजन है तो you guys can join us on Telegram, you guys, you guys can join us on Insta, आप हमको मैसेज भी कर सकते हैं। Thank you guys.